पंजाब केसरी टीवी और मैं हूं विनोद लाहौट। इस समय हमारे साथ पूर्व मंत्री और Congress की नेता Kiran Chaudhary जी हैं। नमस्कार मैडम।
नमस्कार।
मैडम, लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं, Congress की क्या तैयारियां हैं?
अब चुनाव तो चुनाव की तैयारी पूरी होती है। हम तो अपने पूरे तरीके से, आप जानते हो, अपने लोगों के बीच में रहने वाले लोग हैं।
हमारे देश को आज़ाद हुए छिहत्तर साल हो गए, लेकिन कई चीज़ों में हमको अभी आज़ादी नहीं मिली, जैसे कि सरकारी दफ्तरों में दुश्वारियां, परेशानियां, बद इंतजामियां। हमने आज़ादी की जंग इसलिए लड़ी थी ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियों की ज़िंदगी आसान हो सके, ना कि इसलिए कि वो जगह-जगह पर सरकारी दफ्तरों में धक्के खाएं, परेशानियों का सामना करना पड़े। शहीद आज़म सरदार भगत सिंह जी के सपनों को साकार करने के लिए पंजाब सरकार ने फैसला किया है कि पंजाब के लोगों को अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, बल्कि सरकारी दफ्तर खुद चल के लोगों के घर पर आएंगे।
अब सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने की जरूरत नहीं, बस डायल करें 1076 और सरकारी सुविधाएं अपने घर पर ही पाएं। पंजाब की भगवंत मान सरकार, आपके द्वार।
जहाँ पाँच साल से जनता की समस्या उठा रहे हैं, हर तरीके से जहाँ पे जो है पूरी तरह से लड़ाई ज- जो होती है सक्षम है अपने करने में, और वो काम वो कर रहे हैं। मैं तो हमेशा सारी जगह जा जा के अपने कार्यकर्ताओं को संभालती रहती हूँ।
मैडम, जिस तरह से तीन राज्यों में चुनाव हुए हैं और वहाँ Congress को एक हार का सामना करना पड़ा है, तो ऐसे लगना लगे Haryana में भी कुछ जो Congress की जो एक बार लहर सी दिख रही थी वो कहीं ना कहीं कमजोर हुई है, क्या कहें?
नहीं, मेरा ये मानना नहीं है। मैं ये बात सही है कि जो, जो भी तीनों राज्यों में हुआ है उसका थोड़ा बहुत तो इफेक्ट होता ही है लोगों के दिमागों के ऊपर, और उसके जो समीक्षा भी जो है Congress पार्टी के अंदर बैठ के करी जाएगी कि क्या कारण रहे कि इस तरह से हुआ है। लेकिन जहाँ तक Haryana का सवाल है, मैं समझती हूँ यहाँ पे निश्चित तौर से जो है Congress पार्टी अपनी सरकार बनाएगी, क्योंकि पिछले पाँच सालों में नहीं, दस सालों में लोगों ने देख लिया है कि केवल झूठ और जुमलों के ऊपर जो है ये सरकार चली। नतीजा ये हुआ है कि आज जो है ये Congress, BJP और या कोई अन्य पार्टी की बात नहीं है। आज जनता ये समझ गई है कि ये उनके लिए, अगर अपने लिए वो, अम, ये कुछ भलाई चाहते हैं तो उनको जो है ऐसे, अ, सरकार को लेके आना पड़ेगा जो उनका काम करे। और वो जो है उन्होंने देख लिया है कि BJP सरकार जो है ये हमेशा जो है आम जनता की जो है वो कोई काम करने में सक्षम नहीं रही है। किसी भी तरह से सरकार ने कोई भी ऐसा जो है, अ, जनता को निजात नहीं दिलवाया है। आज बेरोज़गारी जो है चरम सीमा पर है।
भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है, जो है कानून व्यवस्था पूरी तरह से ठप हो गई है। हमारे बच्चे जो हैं ये जीटी रोड वाले तो ये पलायन कर गए हैं बाहर, जो हैं विदेशों के अंदर जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कोई भी किसी तरह से उनको व्यवस्था नहीं दिख रही है, आगे रोज़ी रोटी चलाने का कोई मसला नहीं नज़र आ रहा है। महिलाएँ जो हैं वो त्रस्त हैं, जो कर्मचारी है वो बे, बेहाल है और किसान का तो बहुत बुरा हाल हो ही चुका है। 2023 की जो बात इन्होंने कही थी कि 2023 के अंदर दुगनी आय कर देंगे, आज सारे किसान किसी से भी पूछ लो वो कहते जी आधी से भी आधी हमारी हो गई। सो इस तरह के जो जुमले और जो झूठ देकर या इस तरह से जो है लोगों का ध्यान भटका कर जो काम भाजपा करती है, वो मैं समझती हूँ कि समझदार लोगों को समझ आ गई है।
मैडम
केवल और केवल एक बात आखिरी में कहूँगी कि ये केवल जात पात की राजनीति करके जो है अपनी बढ़ोतरी करते हैं और वो Haryana जो है छत्तीस बिरादरी का प्रदेश है और मैं मानती हूँ कि लोगों को अब समझ आ गई हो।
मैडम, BJP जहां पन्ना प्रमुख तक ले गई है, Haryana में आप सरकार बनाने के दावे करें, लेकिन संगठन तक यहाँ बनाने, जिला अध्यक्ष अब तक बना नहीं पाई Congress.
कौन जिला अध्यक्ष बने या नहीं बने, it doesn't matter. देखो यहाँ पर हर Congress के अंदर हम लोग तीन चार नेता हैं जो सक्षम लोग हैं, अपने अपने इलाके के अंदर हम अपना वर्चस्व रखते हैं और जो है हमारे लोग सारी जगह फैले हुए हैं। हमारे तो पूरा जैसे भिवानी महेंद्रगढ़ और इधर है जो जहाँ से हम पार्लियामेंट श्रुति चौधरी लड़ती है, हमने तो बूथ तक की जो है बूथ कमेटीज तक हमारी बन चुकी हैं। इसी तरह से सारी जगह और भी जो है अपने अपने वर्चस्व के जो इलाके हैं सारे लोग अपना काम कर रहे हैं। तो इसमें तो मैं समझती हूँ कोई ऐसी बात नहीं है।
Ram Mandir को लेकर काफ़ी BJP ने काफ़ी माहौल ऐसा बना दिया कि जिस तरह से इसको कैसे देखते हैं?
हाँ, ये माहौल बनाने में तो बहुत <laughs> तगड़े हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। उसके अंदर हम हमेशा पिछड़ जाते हैं क्योंकि ये इन चीज़ों के ऊपर ही माहौल बनाते हैं। अब Ram Mandir बनाया, बहुत अच्छी बात है और हम तो कहते हैं बहुत ही, हम भी जाके दर्शन करके आएंगे। लेकिन ये कहना कि मतलब Ram Mandir के ऊपर राजनीति करना, हम लोग भी कोई नास्तिक लोग थोड़ा ना हैं। भगवान की पूजा हम भी करते हैं, दिया बाती रात की हम भी करते हैं शाम को। तो ये बातें जो हैं ये जनता को जो उसकी महंगाई आज इतनी हो गई है, महंगाई के ऊपर ये बात नहीं करेंगे। बेरोज़गारी चरम सीमा पे है, दो करोड़ नौकरियों की बात कही थी आज दस साल पूर्व, बीस करोड़ नौकरियां आनी चाहिए थी, उसकी बात ये नहीं करेंगे। जो कर्मचारी हैं उनकी पेंशन काट दी गई है, वो उसकी बात नहीं करेंगे। जो जीएसटी इतनी ज़बरदस्त तरीके से इन्होंने जो लगाई है, लागू करी है, तो आम जो है व्यवसाय जो करता है, जो का ये जिसका काम धंधा है वो चौपट उसका हो गया, वो उसकी बात नहीं करेंगे। मजदूरी जो है मनरेगा पूरी तरह से आधा जो है पूरा ख़त्म कर दिया है, तो मजदूर वैसे ख़त्म हो गया, उसकी बात नहीं करेंगे। तो ये ये बातें जो काम की बातें हैं ये वो नहीं करेंगे। जो ये गैस का सिलेंडर साढ़े ग्यारह सौ रुपये का जो है इन्होंने पूरे दस साल ये जो इन्होंने निकाल दिए, अब दो सौ कम करा है। ये ये बातें नहीं करेंगे, किसान को राहत देने की बात नहीं करेंगे, ये तो ये बातें करेंगे। Ram Mandir बना दिया, ये बहुत अच्छी बात है, मैं तो कहती हूँ Ram Mandir बनाया, बनाना भी चाहिए था। राहुल रा, Rajiv Gandhi जी ने ये मंदिर खोलने के जो पट खोलने की बात करी करी थी, वो Rajiv Gandhi जी के कर कमलों द्वारा हुई, आज वो मंदिर भव्य मंदिर बन गया, तो ये तो बहुत अच्छी बात है।
मैडम, जो आपने भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं BJP पे, लेकिन Congress के एक सांसद के पास तीन सौ पचपन करोड़ रुपए पकड़े जाते हैं।
हाँ, तो जिसके पास पकड़े जाते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करो, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है। लेकिन आज ही क्या कहते हैं, अभी मेरे को कोई बता रहा था कि इनके BJP का से निर्धारित एक कोई बहुत बड़ा आ, ये है कॉर्पोरेट मतलब कॉर्पोरेट ऑफिस के बहुत बड़ा कोई है, उसके खिलाफ जो है बहुत हाई कोर्ट ने आदेश दिए हैं।
BJP के एक सांसद के खिलाफ रेप का मामला भी इधर जो है।
जी, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये BJP अपने उसके ऊपर तो जो है ना एकदम पर्दा ढाक देती है। तो ये असलियत के अंदर जो हालात हो रहे हैं आज जो है आम आदमी यहाँ पर अपना घर गृहस्थी चलाना, चौका चूल्हा चलाना जिसको कहते हैं, मुश्किल हो गई है उसको।
तो लोकसभा और विधानसभा में कहाँ खड़े हैं जी हम, कितने से क्या उम्मीद करते हैं?
देखो, ये तो अब लोगों के ऊपर निर्धारित है। लोगों को अगर अपना भला चाहिए तो इनको बाहर करना चाहिए, और लोगों को अगर उसी जात पात के अंदर फंसे रहेंगे तो फिर देखो नेता के कोई फर्क नहीं पड़ता, नेता के क्या होगा, वो तो अपने मसले लेकर आगे पीछे घूमते रहेंगे, लेकिन सच्चाई में नुकसान जो है वो अपने जनता का खुद का होता है और जनता को इस बात को सोचना होगा।
ये Congress के नेता को भी सोचना चाहिए, एक एकजुटता क्यों नहीं दिखा रहे हैं?
देखो, हम तो ये गुटबाजी करने के उसमें पक्ष में है नहीं, जो करते हैं ये उनसे पूछो। हम अपनी लड़ाई लड़ने में सक्षम हैं, और लड़ाई किसके लिए लड़ते हैं? लड़ाई लड़ते हैं अपने कार्यकर्ताओं के लिए, कार्यकर्ताओं के हक के लिए, और वो लड़ाई हम जारी रखें।
लोकसभा में कितनी सीट जीत जाएंगे जी?
अब ये तो भविष्य के गर्भ में है, मैं कोई पंडित जी तो हूँ नहीं कि बता दूं कि क्या होने वाला है।
तो ये थी Kiran Chaudhary जिन्होंने बड़ी बेबाकी के साथ सवालों के जवाब दिए और दावा किया कि Haryana में इस बार Congress की सरकार जरूर बनेगी, क्योंकि अगर जनता भला चाहती है तो BJP को सत्ता से बाहर करना पड़ेगा। विनोद लाहोट, पंजाब केसरी टीवी, Samalkha.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।